नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सक्सेस की 92 में। दोस्तों, चार बड़ी खबरों के साथ हम हाजिर हुए हैं, जो देखिए चार के चार बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला देखिए कि प्रत्येक मिडिल स्कूल में एक शिक्षा अनुदेशक की बहाली होगी, लेकिन ये कब बहाली होगी, कैसे बहाली होगी, इसकी प्रक्रिया जो है सो लंबे समय से चल रही है, लेकिन अब जो है सो ये जो है सो गति पकड़ते हुए नजर आ रही है। दूसरी खबर देखिए कि अमीन की जो बहाली होने वाली थी, जो पिछले कई वर्षों से ये लटकी हुई है, और एक बार फिर से जो हाईकोर्ट के आदेश के अनुसार कल के आ, मतलब आदेशानुसार एक बार फिर से लटकती नजर आ रही है। तीसरी खबर ये देख लीजिए कि 66 बीपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा जो है वो आपको जनवरी में होने वाली थी, ठीक है, लेकिन उसके डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है। अब अगला तिथि क्या निर्धारित कर होने वाली है इसके बारे में आपको जानकारी देंगे। तीसरी, चौथी और सबसे लास्ट खबर यह है कि समग्र शिक्षा से कल सत्रह अरब से अधिक रुपये को जो है सो रिलीज किया गया है। अब ये पैसे किस प्रकार खर्च होंगे, कहाँ खर्च होंगे और क्या मतलब जो है सो केंद्र और राज्य का जो है सो ये समग्र शिक्षा जो एसएसए था उसको समग्र शिक्षा के रूप में परिणत किया गया है। एसएसए जीओबी जो जो भी था, ठीक है, उसको समग्र शिक्षा के रूप में परिणत किया गया है। तो इसके बारे में जो है सो आपको जानकारी देंगे कि ये पैसे कहाँ खर्च किए जाएंगे और कैसे खर्च किए जाएंगे। दोस्तों, शिक्षा जगत की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ ही साथ जो है आप वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए, जिससे आपके पास तक वीडियो का नोटिफिकेशन जाता रहे। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले शारीरिक शिक्षा अनुदेशकों की बहाली कब होगी। देखिए, शारीरिक शिक्षा अनुदेशकों की बहाली बहुत ही जल्द होने वाली है, ठीक है। ये बहुत ही जल्द का तात्पर्य यह है, देखिए कि आचार संहिता भी लगा हुआ है। आचार संहिता जैसे ही खत्म होगा तो ये आपको तिरासी सौ शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक की बहाली होगी, ठीक है। उसके साथ साथ जैसे विद्यालय सहायक विद्यालय में एक एक कंप्यूटर प्रत्येक मिडिल स्कूल में एक कंप्यूटर ऑपरेटर दिया जा रहा है प्रत्येक, यानी कि जो माध्यमिक विद्यालयों में पैंसठ सौ जिसको अपग्रेड किया गया है, मिडिल से हाई स्कूल में अपग्रेड किया गया है, तो उसमें जो है विद्यालय सहायक की बहाली होगी, ठीक है। और पैंसठ सौ ऐसे विद्यालय हैं जिसमें विद्यालय सहायक की बहाली होनी है, ठीक है, जो आपको जो है लगभग पंद्रह हज़ार पाँच सौ नियत वेतन पर बहाली होगा, ठीक है, पंद्रह हज़ार पाँच सौ सॉरी सोलह हज़ार पाँच सौ रुपया, ठीक है, नियत वेतन पर बहाली होगा। और इनका कार्य जो होगा, जो आ, समझ लीजिए कि विद्यालय से लेकर के और प्रखंड और प्रखंड से जिला, जिला से लेकर के राज्य स्तर तक जो कम्युनिकेशन गैप है उसको जो है सो भरने का। अभी प्रधानाध्यापक जो होते हैं उन्हीं को भाग दौड़ करना पड़ता है सबसे ज़्यादा, यानी विद्यालय के शैक्षिक गतिविधि पर प्रधानाध्यापक कम ध्यान दे करके सब दिन रिपोर्ट जमा करना, ये करना, वो करना, दिस दैट में आ, मतलब उनको भागना पड़ता है। तो ये कार्य जो है सो इन पर आ जाएगा, ठीक है, ये जो है विद्यालय सहायक। तो ये देखिए शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी के मुताबिक जो है शारीरिक शिक्षक एवं स्वास्थ्य जो अनुदेशक हैं उनकी जो है सो पद तो सृजित पहले से की ही जा चुकी है। इसकी बहाली का शेड्यूल जो है आदर्श आचार संहिता जो है की समाप्ति के बाद जारी हो जाएगी। इसकी तैयारी शिक्षा विभाग के स्तर पर चल रही है। शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशकों के पद पर साढ़े तीन हजार से अधिक अभ्यर्थियों की पहले ही यानी परीक्षा पास की हुई है। देखिए जो जो आपको तिरासी सौ बहाली होगी, जिसमें आपको साढ़े तीन हज़ार यानी पैंतीस सौ के आसपास जो है पहले से पास है, बच जाएगा अंठावन सौ, ठीक है, ये अंठावन सौ, हाँ अंठावन नहीं सॉरी अड़तालीस सौ बच जाएगा, ठीक है, अड़तालीस सौ बजेगा। <clears throat> तो ये अड़तालीस सौ के लिए पुनः जो है सो परीक्षा आयोजित की जाएगी और परीक्षा आयोजित करने के बाद जो है सो इनकी बहाली की जाएगी, ठीक है। तो ये देखिए शिक्षा मंत्री के मुताबिक जो है सो सवा लाख शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया जल्द पूरी की जाएगी और जैसे ही चुनाव जो है सो खत्म होगा तो साढ़े बारह सौ प्रारंभिक शिक्षक नियोजन इकाइयों में काउंसलिंग के लिए जो है सो मतलब काउंसलिंग किया जाएगा और काउंसलिंग के जस्ट बाद नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे, ठीक है। छठे चरण के जितने भी पद खाली हैं उसको भरे जाएंगे, उसके बाद सातवें चरण की नियुक्ति की प्रक्रियाएं शुरू की जाएगी। तो ये थी देखिए बड़ी खबर थी। अगला देखिए समग्र शिक्षा से संबंधित है। देखिए अभी जो है टोटल जो है लगभग तेईस अरब रुपया जो है समग्र शिक्षा अभियान में केंद्र को देना है, ठीक है, केंद्र को देना है और लगभग बारह अरब रुपया जो है सो इसमें राज्य को देना है, ठीक है। लगभग फिफ्टी परसेंट फिफ्टी फिफ्टी होता है तो सिक्सटी फोर्टी का रेशियो बनता है हमेशा, लेकिन इसमें जो है सो लगभग लगभग अप्रॉक्स में है ग्यारह कुछ है तो मान लीजिए हम बारह मान लेते हैं, तो टोटल जो है सो पैंतीस अरब रुपये जो है सो ये समग्र शिक्षा में खर्च करने की बात हो रही है, ठीक है, पैंतीस अरब, जिसमें अभी जो है सो ये बाईस अरब रुपया जो है सो जारी किया गया है, जिसमें सत्रह अरब रुपया जो है सो केंद्र दिया है और आपको जो है सो पाँच अरब रुपया अपना राज्य दिया है, ठीक। तो ये जो है सो टोटल वित्तीय जितने भी आपको एस एस ए से संबंधित और जी ओ बी से संबंधित जो भी सरकार का योजना है कुल मिलाकर के इसमें जो है सो ये किया गया है कि समग्र शिक्षा अभियान बनाया गया है और अब जो है सो दोनों राशि एकत्रित करके और तब खर्च किए जाएंगे, जिससे हिसाब मिलाने में आसान हो सके, ठीक है। तो ये इसलिए जो है सो, और खर्च करने का तात्पर्य आप जानते ही हैं कि एस एस ए मद से आपको विद्यालय का भवन का निर्माण होता है, एस एस ए मद से शिक्षकों का पेमेंट होता है, विद्यालय में और भी जो गतिविधियां हैं या बीच बीच में आपको आते रहता है पैसा जो रंग रोगन इधर उधर सब के लिए जो एस एस ए से ही आता है, ठीक है। तो उन सब के लिए जो है सो ये पैसा एकत्रित करके अब जारी किया जाएगा, ठीक है। तो ये था, बहुत ही ज़्यादा कोई बड़ी बात नहीं है, जो पहले से ही है उसको थोड़ा सा एडजस्ट किया गया। अब देखिए तीसरी बात यहाँ देख लीजिए, <clears throat> नाम खाली बदला गया और कुछ नहीं है। अमीन के सत्रह सौ ये जो सड़सठ पदों पर बहाली की का विज्ञापन था, विज्ञापन रद्द कर दिया गया। अब देखिए यहाँ पे हाईकोर्ट ने विज्ञापन को रद्द कर दिया है। अब ये क्यों रद्द किया गया है, तो देखिए इक्यानवे उम्मीदवार जो थे वो जो है सो निर्धारित योग्यता रखता था जो पूर्व से, और उन्होंने चुनौती दे दिया था हाईकोर्ट में, जो इस सत्रह सौ सड़सठ को जो है सो पहले निकाला गया है और हम लोगों को भर्ती, हम लोगों को मतलब जो है सो अभी तक आ, मतलब भर्ती नहीं कराई गई है, ठीक है। हम लोगों को जॉब मतलब मिला नहीं, लेकिन फिर से विज्ञापन निकाल दिया गया। इसलिए जो है सो पटना हाईकोर्ट ने इसको क्या किया है, आ, तीन महीने के अंदर उसको पहले रिक्त पदों को भरने का आदेश दिया है, उसके बाद नए जो है सो पद को आ, पद पर जो है सो फिर से बहाली करने के लिए जो है सो ठीक है, ये विज्ञापन प्रकाशित करने के लिए कहा गया है, ठीक है ना। तो ये बातें हैं, देख लीजिए स्पष्ट रूप से, स्पष्ट रूप से है इक्यावन इक्यानवे उम्मीदवार जो है सो रिट याचिका दायर की थी, जिसके वजह से ये समस्याएं आ गई है। लगभग ये इसका विज्ञापन भी पहले से सत्रह सौ सड़सठ का डाला जा चुका था, इसके फॉर्म भी फिलअप हो चुके थे, अब एग्जाम लेनी बाकी थी। एग्जाम जैसे लिया जाता उसके बाद एग्जाम होने के जस्ट बाद से जो है सो आपका आ, मतलब आगे की प्रक्रियाएँ शुरू हो जाती, ठीक है। लेकिन ये भी फंस गया है। अब देखिए आगे क्या होता है। पहले वो इक्यानवे पदों पर जो नियुक्ति होने वाली थी उसको पहले नियुक्त किया जाएगा। उन इक्यानवे लोग जो हाईकोर्ट में याचिका दायर किए थे, उसके बाद से जो है सो अगली प्रोसेस होगी, उसके बाद पुनः जो है सो विज्ञापन डाला जाएगा। तो ये प्रक्रियाएँ काफ़ी लंबी चली जाएगी। अब देखिए अगला देखिए बीपीएससी जो है सो ये पीटी की जो प्रारंभिक परीक्षाएँ हैं उसको स्थगित कर दिया, जो तेईस जनवरी को होने वाली थी। सड़सठवीं बीपीएससी पीटी जो है सो इसको अब पता नहीं किस कारण से इन्होंने तो अपरिहार्य कारण लिख दिया है, लेकिन हमें तो कोई कारण नज़र नहीं आ रहा है। अभी कोरोना की अगर बात करें तो देख लीजिए लगभग लगभग कई राज्यों में फैल चुका है, तैंतीस को कोरोना के मामले आज फिर मिले हैं। लेकिन कहने का तात्पर्य यानी ओमिक्रॉन का, लेकिन अभी फिलहाल तो ये तेईस जनवरी तक हमें लगता है कि ऑनलाइन परीक्षा आयोजित की जाती तो आराम से हो जाता, लेकिन अगर ऑफलाइन भी की जाती है तो मान लीजिए होना तो है ही, ठीक है, <clears throat> लेकिन ऑनलाइन होने की ही प्रबल संभावनाएं हैं। तो देख लीजिए क्या होता है। ये देखिए इसको छः लाख से अधिक अभ्यर्थी आवेदन कर चुके हैं, जिसमें तीस प्रतिशत महिला उम्मीदवार है, सात सौ बीस पदों पर इसकी बहाली होनी है, ठीक है। लेकिन ये कब तक अब अगला डेट, जैसे अपरिहार्य कारणों से स्थगित करने का तात्पर्य हो गया, जब ये अपरिहार्य कार्य आ गया तो अब उसको कुछ नहीं कहा जा सकता है कितना दिन तक टाला जाएगा, हो सकता है दो चार छः महीना तक टाला जा सकता है, ठीक है। लेकिन देखिए कब तक टाला जाता है। और नेक्स्ट जो है सो आप आ, मतलब बी बीपीएससी का जो मेन वेबसाइट है वहाँ से भी आप जानकारी रख सकते हैं, और बीपीएससी की मेन वेबसाइट वहीं वेबसाइट से ही पता चलेगा कि कब इसकी जो है सो अगली तिथि क्या निर्धारित की गई है। तो ये थी जो है सो। अगला देखिए क्या है खबर। <clears throat> देखिए चारों खबर हमने आपको शेयर कर लिया। अब देखिए दोस्तों शिक्षा जगत की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको चार के चार जो है सो बहुत ही महत्वपूर्ण खबर हमने साझा किया है। साथ ही साथ जो है सो वीडियो को लाइक जरूर कर दिया कीजिए। वीडियो देखने बहुत बहुत धन्यवाद।